हेलो दोस्तों तो अपना जो पहला चैप्टर चल रहा था, उसकी आज तीसरी वीडियो है। ये चैप्टर बहुत ही बड़े बड़े हैं तो इसको अगर आप लाइन वाइज देखना चाहें तो लाइन वाइज देख सकते हैं, अदरवाइज़ अगर आप अपने आंसर की देखनी है तो उसके आंसर की आपको दो तीन दिनों के अंदर अंदर हमारे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना जो लेसन है, उसके बीच में मेवाड़ वंश हो चुका है, अब हम पढ़ रहे हैं मारवाड़ वंश। तो मारवाड़ वंश के अंदर सबसे पहले आए हैं यहाँ पे राव चुंडा। चुंडा के बारे में कल हमने पढ़ लिया था कि इन्होंने मंडोर को राजधानी बनाई थी। उसके बाद में पुगल के भाटियों द्वारा ये धोखे से मारा गया था और इनकी पत्नी ने चाँद बावड़ी का निर्माण किया था। उसके बाद में आ जाते हैं राव रणमल। राव रणमल वह शासक है जिसने मेवाड़ के शासक के साथ हंसाबाई का विवाह किया था। मतलब कि रणमल की जो बहन थी हंसाबाई, उसका विवाह किया था मेवाड़ के लाखा के साथ। उसके बाद में रणमल की चौदह सौ अठतीस के अंदर हत्या कर दी गई थी बारमली के द्वारा। फिर आते हैं राव जोधा। राव जोधा राव रणमल का बेटा है। इसको जब वहाँ से मेवाड़ से निकाल दिया गया या भगा दिया गया, उसके बाद में इसने चौदह सौ उनसठ के अंदर जोधपुर नगर बसाया, जो कि चिड़ियाटुक की पहाड़ी पे एक दुर्ग बना हुआ है, जोधपुर दुर्ग, जिसे हम मेहरानगढ़ के नाम से जानते हैं। राव जोधा ने दिल्ली के सुल्तान बहलोल लोदी की एक सेना को परास्त करके प्रतिष्ठा प्राप्त की थी और गौरीशंकर हीराचंद ओझा राव जोधा को जोधपुर का प्रथम प्रतापी शासक कहते हैं। उसके बाद में आता है राव मालदेव। राव मालदेव जो हैं, ये खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से इन्होंने भाग लिया था। एक क्वेश्चन ये बनता है कि महाराणा जो सांगा थे, उन्होंने पाती परवन प्रथा के तहत मतलब यहाँ का शासक कौन था, मारवाड़ का शासक कौन था? तो मारवाड़ का शासक तब राव गांगा था, जो कि मालदेव के पिता थे। मालदेव तब क्या है, शासक नहीं था, मतलब कि उनका बेटा था गांगा का। अगर आज सेना किसने भेजी है तो गांगा ने भेजी है। किसके नेतृत्व में भेजी है तो मालदेव के नेतृत्व में भेजी है। मालदेव की जो पत्नी थी वो उमादे थी। उमादे को इतिहास में रूठी रानी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह रूठ कर क्या है, चली गई थी तारागढ़ दुर्ग के अंदर। फिर अजमेर को तारागढ़ के नाम से भी जाना जाने लगा। उसके बाद में है मालदेव ने मेड़ता के वीरमदेव और बीकानेर के राव जैतसी पर आक्रमण कर उनके राज्यों पर अधिकार कर लिया। फिर ये वीरमदेव व राव जैतसी शेरशाह की शरण में चले गए। पंद्रह सौ उनतालीस और चालीस में शेरशाह के हाथों पराजित होकर हुमायूं दर दर भटकता रहा और मालदेव ने हुमायूं को संदेश भेजा सहायता के लिए, क्योंकि मालदेव जानता था कि हुमायूं की पूर्ण पराजय के पश्चात ही शेरशाह का अगला शिकार मालदेव ही होगा। उसके बाद में तैंतालीस चौवालीस के अंदर शेरशाह सूरी के आक्रमण का सामना करना पड़ता है मालदेव को, जिसके बीच में क्या होता है कि जो मालदेव के सेनापति है वो मालदेव के साथ क्या कर देते हैं, विश्वासघात कर देते हैं, जिनका नाम होता है जेता कुप्पा। फिर गिरी सुमेल के युद्ध के अंदर क्या है, ये वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं जेता कुंपा। इसको लगता है कि जो जेता कुंपा है उन्होंने सेनापतियों ने मालदेव को धोखा दिया है, बट ऐसा नहीं होता है। ये सिर्फ एक बात बताई जाती है या अफवाह उड़ाई जाती है कि जेता और कुंपा क्या है, शेरशाह से मिल गए हैं, पर ऐसा नहीं होता है। ये वीरता से वहाँ पे शेरशाह के साथ युद्ध करते हैं और शेरशाह फिर ये एक स्टेटमेंट देता है कि एक मुट्ठी एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। फिर शेरशाह की मृत्यु हो जाती है पंद्रह सौ पैंतालीस में और पंद्रह सौ बासठ के अंदर मालदेव की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में आता है चंद्रसेन। चंद्रसेन को भूला बिसरा राजा भी कहा जाता है और मार मेवाड़ के अंदर जो महाराणा थे, महाराणा प्रताप, उनका पथ प्रदर्शक या उनका अग्रगामी भी कहा जाता है। इनके बारे में आपने मेन जो बात देखनी है वो ये देखनी है कि 1570 में नागौर दरबार के दौरान चंद्रसेन भी जोधपुर प्राप्ति की आशा से नागौर पहुँचे थे, बट इन्होंने जब अपने भाइयों को वहाँ पे बैठा देखा तो ये नागौर दरबार को छोड़कर आ गए थे। फिर इनकी और कहानी जो इम्पोर्टेंट रही है, फिर इनके ऊपर मुगलों का आक्रमण होता रहा। पंद्रह सौ बहत्तर चौहत्तर के अंदर इन्होंने अकबर ने राय सिंह को जोधपुर का शासक नियुक्त कर दिया। दो साल तक वहाँ पे राय सिंह वहाँ पे राजा बन के रहा। उसके अलावा यहाँ पे चंद्रसेन ने अपनी पूरी ज़िंदगी भर संघर्ष ही किया है, इधर उधर भटकता रहा और लास्ट में पंद्रह सौ इक्यासी में इसकी मृत्यु हो गई। यहाँ पे लास्ट लाइन लिखी हुई है, देखो, चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है। उसके बाद में आता है मोटा राजा उदय सिंह। मोटा राजा उदय सिंह ये है जिसने क्या है, अपनी पुत्री जोधाबाई का विवाह कर दिया था जहांगीर के साथ, ठीक है। इसको इस विवाह के अवसर पे उदय सिंह को हज़ार रुपये का हज़ार का मनसबदार भी दिया गया था। पंद्रह सौ इक्यासी से तिरासी के मध्य मारवाड़ खालसा क्षेत्र था। खालसा क्षेत्र का मतलब यह है कि अकबर ने अपने कंट्रोल में कर लिया था। उसके बाद में आता है मारवाड़ का जसवंत सिंह प्रथम। तो जसवंत सिंह का जन्म 1626 में बुरहानपुर के अंदर हुआ था। गज सिंह के मरने के बाद जसवंत सिंह अपने विवाह हेतु बूंदी में था। गज सिंह की मृत्यु का समाचार प्राप्त होती ही शाहजहाँ के द्वारा उसे आगरा पहुँचने का निमंत्रण मिला। फिर उसने शाही तौर से उसे टीका दिया गया, मतलब कि उसका सम्मान करके उसका राज्याभिषेक किया गया। फिर उसे चार हज़ार जात व सवार का मनसब प्रदान किया गया। एक हज़ार जात और चार सौ सवार का मनसब देकर जोधपुर का राज्य मंत्री नियुक्त किया गया। सोलह सौ पैंतालीस में आगरा का प्रबंध सौंपा गया। अड़तालीस में कंधार का अभियान पर भेजा गया और सत्तावन अठावन में उसने औरंगजेब के विरुद्ध धर्मत के युद्ध में दारा का साथ दिया, जिसके अंदर क्या होता है कि कासिम खान के विश्वासघात के कारण दारा की पराजय हो जाती है और जसवंत सिंह को जोधपुर लौटना पड़ा। तब इनकी जो पत्नी है उसने गेट नहीं खोले, ठीक है, क्योंकि वो कहती थी कि अगर हमारे घर से कोई भी राजा गया तो वो हमेशा जीत के ही आएगा, हार के नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद में पाँच जनवरी सोलह सौ उनसठ को क्या होता है कि खजुआ के मैदान में औरंगज़ेब और जसवंत सिंह के आपसी अविश्वास के कारण वह शाही शाही डेरे को लूटकर जोधपुर रवाना हो गए। जयसिंह की मध्यस्थता से जसवंत सिंह और मुगल सम्राट औरंगज़ेब के बीच में मनमुटाव कम हो गया। फिर सोलह सौ उनसठ में उसे गुजरात का सूबेदार बना दिया गया। सोलह सौ बासठ में इन्होंने मराठा के विरुद्ध शाइस्ता खां की सहायता से दक्षिण के लिए भेजा गया। फिर इन्होंने शिवाजी के खिलाफ भी युद्ध किया, बट इन्हें सफलता नहीं मिली। सोलह सौ तिहत्तर में जसवंत सिंह को काबुल भेजा गया। फिर इन्हें जमरूद में रहने का आदेश दिया गया और 28 नवंबर सोलह सौ अठहत्तर को इनकी मृत्यु हो गई। अब आता है कि इनके टाइम में विद्वान कौन कौन से थे? तो सूरत मिश्र, नर हरिदास, नवीन कवि, बनवारी दास आदि प्रमुख थे। मुनोत नैन्सी इनका मंत्री था, जिसने नैन्सी री ख्यात और मारवाड़ रा प्रज्ञा री विगत ग्रंथों की रचना की है। ये पेपर में कई बार क्वेश्चन आ गया कि ये ग्रंथ किसने लिखे हैं। अब आएगा बीकानेर का राठौड़ वंश। सबसे पहला व्यक्ति है राव बीका, जिसने चौदह सौ पैंसठ में वहाँ पे आ गया था। चौदह सौ अठासी में बीकानेर नगर की स्थापना किया और करनी माता के मंदिर का निर्माण कराया। इसके अलावा यहाँ पे इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली बात नहीं है। राव लूणकरण 1526 में ढोंसी के युद्ध में नारनौल के नवाब अबी मीरा से लड़ता हुआ मारा गया। बिठू सूजा ने अपने राव जैतसी रो छंद में इसे कलयुग का कर्ण कहा गया है। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? तो राव लूणकरण को, बीकानेर का। इसके अलावा इसे लूणकरण झील का निर्माता भी कहा जाता है। राव जैतसी तो जैतसी ने पंद्रह में काबुल के मुगल शासक कामरान को पराजित किया। बिठू सीजा ने अपने राव जैतसी रो छंद में कहा है कि इसने बीकानेर के, बीकानेर पर मालदेव के आक्रमण के दौरान अपने मंत्री नागराज को शेरशाह से सहायता प्राप्त करने के लिए भेजा था। तो पंद्रह सौ इकतालीस के अंदर पायबा और साहिबा का युद्ध हुआ, जिसमें राव जैतसी मालदेव की सहायता से लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हो जाता है। उसके बाद में आता है कल्याणमल, जो कि नागौर दरबार में मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राठौड़ शासक था। ये क्वेश्चन आ चुका है। कल्याणमल के दो पुत्र थे, राय सिंह और पृथ्वीराज। राय सिंह को अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर में जोधपुर का शासक नियुक्त किया था, जो मैंने आपको बता दिया बात। उसका दूसरा पुत्र पृथ्वीराज अकबर का दरबारी कवि था। उसके बाद में आता है राय सिंह। तो राय सिंह जो था वो 1570 में नागौर दरबार में गया था। यह पंद्रह सौ बहत्तर वाली बात मैंने आपको बता दी है। पंद्रह सौ चौहत्तर में इसने महाराजा धीराज की उपाधि ली थी और बीकानेर का शासक बना था। इसने जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण भी करवाया। इसने वहीं पे जयमल और फतेह की पाषाण मूर्तियाँ भी लगवाई हैं। किले के भीतर इसने एक प्रशस्ति लिखाई है, जिसे राय सिंह प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है। मुंशी देवी प्रसाद ने इसे राजपुताने का कर्ण की संज्ञा भी दी है। राव करण सिंह। राव करण सिंह कौन था? तो ये अमर सिंह से युद्ध किया था इसने मतीरे की राड़ वाला। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि मतीरे की राड़ का युद्ध कब हुआ है? सोलह सौ बयालीस चौवालीस में। किस किसके मध्य हुआ है? अमर सिंह और करण सिंह के मध्य है, ठीक है। औरंगज़ेब के शासक बनने के उपरांत वह उनकी सेवा में चला गया। चिंतामणि भट्ट के ग्रंथ शुक्त सप्तति में करण सिंह को जांगलधर बादशाह कहा गया। अगर आ जाए कि जंगलधर बादशाह किसे कहा गया तो करण सिंह को कहा गया।
इसके अलावा इसके दरबारी विद्वान गंगानंद मिथिल ने कर्णभूषण व काव्य डाकिनी नामक ग्रंथ लिखे हैं। अब आ जाता है सांभर के चौहान या शाकंभरी के चौहान वंश, जिसके बीच में आपको पृथ्वीराज चौहान, विग्रहराज चतुर्थ, अजयराज, अर्णोराज, गोविंद तृतीय, ये सारे व्यक्ति देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे स्थापना कौन करता है तो गोविंद तृतीय करता है। गोविंद तृतीय इसका हम कह सकते हैं स्थापना करने वाला व्यक्ति था। वासुदेव चौहान का आदि पुरुष था जिसका समय पाँच सौ इक्यावन ईस्वी के लगभग माना जाता है। ठीक है, उसके बाद में गुर्जर प्रतिहारों के समंत होते थे। उसके अलावा यहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अजय राज, तो अजय राज ने ग्यारह सौ पाँच ईस्वी में शासक बनाया, ग्यारह सौ तेरह में अजमेर नगर की स्थापना की है। चांदी तांबे के सिक्के चलाए हैं जिसपे अजय प्रियदम सिक्के कहलाए। ये शैव मतावलंबी होने के साथ साथ एक धर्म सहिष्णु भी था। इसने जैन और वैष्णव धर्म वालों को भी समान दृष्टि से देखा। इसने पार्श्वनाथ के मंदिर के लिए एक स्वर्ण कलश प्रदान किया। अर्णोराज ने दो ही काम किए, एक आना सागर झील बनवाई है, एक पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किया है। उसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। फिर आता है विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ सबसे हम कह सकते हैं बहुत ही शक्तिशाली राजा था। क्यों? क्योंकि इसने दिल्ली के ऊपर अपना अधिकार कर लिया था। इसे जानक ने कवि बांधव की उपाधि दिया है। विग्रहराज ने हरिकेली नाटक भी लिखा है और उसके जो दरबारी विद्वान था सोमदेव, उसने ललित विग्रहराज की नाटक की रचना भी की है। इसने संस्कृत पाठशाला को तुड़वाकर वहाँ पे संस्कृत पाठशाला को बनाकर वहाँ पर हरिकेली नाटक की खुदवाई की है और कुतुबुद्दीन ऐबक ने वहाँ पे ढाई दिन की झोंपड़ा बनवा दिया था, मस्जिद बनवा दिया था। विग्रह चतुर्थ ने बीसलपुर बांध की भी आ, हम कह सकते हैं निर्माण करवाया था, बीसलपुर झील भी बनवाई थी। इसके अलावा यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, इतनी है। पृथ्वीराज तृतीय, पृथ्वीराज तृतीय ये पृथ्वीराज चौहान इंपॉर्टेंट है जो सबसे, जिसने सबसे ज़्यादा युद्ध किया है और अपना साम्राज्य का विस्तार किया है। इसने दो ही इंपॉर्टेंट युद्ध किया है, एक तराइन का युद्ध पहला, एक तराइन का युद्ध दूसरा। तराइन के पहले युद्ध में मोहम्मद गोरी हार गया था, पृथ्वीराज चौहान जीत गया था। तराइन के दूसरे युद्ध में मोहम्मद गोरी जीत गया था और पृथ्वीराज चौहान हार गया था। बस ये दो युद्ध आपको याद रखने हैं। इसके अलावा और यहाँ पे ग्यारह सौ बयासी के अंदर महोबा का एक युद्ध हुआ था जिसमें इसने भंडारकों को हराया था। उसके अलावा संयोगिता की कथा आपको पता ही है कि इसने संयोगिता से विवाह किया था। उसके बाद में आते हैं रणथंभौर के चौहान। रणथंभौर के चौहानों में सबसे पहला जो शासक रहेगा वो रहेगा हमीर देव चौहान। रणथंभौर के चौहानों वंश का संस्थापक गोविंद राज पृथ्वीराज तृतीय का पुत्र था। उसके उत्तराधिकारी क्रमश वालन, प्रहलादन और वीर पवार थे। इसके बाद में हमीर का टाइम आता है बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक का, जिसमें बारह सौ बयासी में हमीर ने राज्यारोहण के बाद दिग्विजय की नीति अपनाई। बारह सौ इक्यानवे में इसने जलालुद्दीन के आक्रमण को रोका था। मतलब कि जलालुद्दीन खिलजी ने बहुत बार अटैक किया, जीत नहीं पाया रणथंभौर को। और लास्ट में कहता कि मैं ऐसे दस दुर्गों को अपने सैनिक के एक बाल के बराबर समझता हूँ। और फिर उसके बाद में अलाउद्दीन खिलजी जब शासक बनता है तो वहाँ पे तेरह सौ एक के अंदर हमला करता है अलाउद्दीन खिलजी और वहाँ पे जो हमीरदेव चौहान है वो वहाँ पे हम कह सकते हैं मारा जाता है या वो हार जाते हैं, ठीक है। इसका इम्पोर्टेंट आपको इतने रखना। और ये राजस्थान का पहला तेरह सौ एक के अंदर जौहर हुआ था, सबसे पहला जौहर है जो कि जल जौहर था। उसके बाद में जालौर का चौहान वंश है, जिसके बीच में दिल्ली सल्तनत के समय जालौर चौहानों का अधिकार था। जालौर के इस चौहान वंश का संस्थापक कौन है? कीर्तिपाल है। ग्यारह सौ इक्यासी में इसने राजवंश की नींव रखी है। फिर कान्हड़ देव आ जाते हैं। कान्हड़ देव सबसे ज़्यादा शक्तिशाली राजा था, जो कि अलाउद्दीन खिलजी के साथ इसका मध्य विवाद विवाद हो गया था। फिर ये अलाउद्दीन खिलजी इनके ऊपर आक्रमण कर देता है और फिर 1308 के अंदर पहले आक्रमण करता है। सुल्तान ने जालौर के शक्तिशाली किले सिवाना पे अधिकार कर लेता है 1308 के अंदर। फिर 1311 के ऊपर अलाउद्दीन खिलजी जालौर के जो दुर्ग है उसके ऊपर हमला कर देता है। उसके बीच में क्या होता है कि कान्हड़ देव के एक सेनापति होता है दैया बीका, वो इसके साथ विश्वासघात कर देता है और अलाउद्दीन खिलजी 1311 में जालौर के किले पर भी आक्रमण करके उसको विजयी कर लेता है और उसका बाद में नाम रख देता है जलालाबाद। इसके बाद में आ जाता है आमेर का कछवाहा वंश। तो आमेर का कछवाहा वंश आपको कल की वीडियो के अंदर बता दिया जाएगा। उसके बाद में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। छः सात पन्नी रह गए हैं, कल आपकी वीडियो है कंप्लीट हो जाएगी और कल ही आपके आंसर की भी आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। Thank you.